T21 Cup में दिया मौका तो हुआ फ्लॉप अब चैन करताओं ने बोरिया विश्तर बांद कर भेजा घर दच्छिड अफ्रीका के खिलाब टीम इंडिया के हार में इस खिलाडी करहा अहम योगदान न्यूजिलेन और बांगलादेश के खिलाफ होने वाली सिरीज से भी से कर दिया गया है बाहर टीम इंडिया की खोश्रा होने के बाद टेंशन में अखिलाडी जल्द ले सकता है सन्यास भारती क्रिकेट टीम इंडिनों अस्टेलिया में T20 World Cup खेलने में लगी हुई है जिसमें इंडिया का पदेशन ठीक ठाक रहा लेकिन उस दोरान कुछी खिलाडियों ने अच्छा पदेशन किया वहीं अधिकतर क्रिकेटर उम्मीद के मुताबिक अपना जलबा दिखाने में काम्याब नहीं हुए इस वज़े से उनके समर्थक अवश्च निरास होंगे इस T20 World Cup के बाद भारती टीम को न्यूजी लेंड और बांगला देश के साथ टेस्ट वंडे और T20 मैचों की इसलिए सेलेक्टर्स टीम इंडिया का एलान कर दिया है उष्च टीम में अधिकतर युवा खिलाडियों को मौगा दिया गया है वहीं कुछ महत्पूर किर्केटरों को भी टीम से बाहर का रास्ता दिखाए गया है इन दिनों टीम इंडिया अस्टेलिया में शांदार प्र किया था इस वज़े से चैनकरताओं ने उन्हें बतोर फिनिशर टी-20 वेल्ड कप के लिए भारती टीम में जगन दिया लेकिन इस टूनामेंड में अब तक उनका बला नहीं चलतका है और वो बुरी तरह फ्लॉप साबित हुए हैं इस वज़े से पिछले मुकाबले में दच कारती खरा नहीं उतर सके जिसको लेकर टी-20 वेल्ड कप इसके बाद होने वाले सिरीज में दिनेसकारती को बाहर कर दिया गया है नुजिलेंड और बांगलादेश के खिलाप बारत को टेस्ट वंडे और टी-20 सिरीज खेलनी है जिसमें अधिकतर युवाओं को मौका दिय गया है वल्ड कप में खराब पदेशन करने वाले कई खिलाडियों को टीम से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है जिसमें दिनेसकारती का नाम भी शामिल है वहीरी सपंद को भारती टीम का उग कपतान बना गया है नुजिलेंड और बांगलादेश के खिलाफ होने वाले सिरीज से कप्तान रोई शर्मा और केल राहूल को बाहर कर दिया गया है हार्दिक पांडिया को टीम की कमान सोपी गई है टीटवेंटी वर्लकप के बाद भारती टीम को बांगला देश और नुजी लेंड के साथ टेस्ट वंडे टीटवेंटी मैचों की सिरिच खेलनी है लेकिन इस सिरिंखला के लिए चैन करताओं ने दिनेस कारती को टीम इंडिया में जगन नहीं दी इसे साफ नजर आ रहा है कि अब उनका किर्केट करियर समाप्त होने वाला है क्योंकि अब कारती की आयू अधिक हो चुकी है जिस वज़े से उन्हें जल्द किर्केट को अलविदा कहते देखा जा सकता है अगर दिनेस कारती को वर्लकप में अच्छा पज़ेशन करते तो चेयन करताओं उन्हें एक और मौकाद जरूर देते हैं और उन्हें न्यूजिलेंड और बांगलादेश दोरे में शामिल करते लेकिन चेन करताओं की उम्मीद पर खरा न उतरने पर दिनेसकार्ति का बोरिया भिश्तरबात कर घर भेज दिया गया है अब उमीद लगाई जा रहे कि दिनेसकार्ति की टीम में वापसी कभी नहीं होगी अब भारती चेन करताओं की नजर युवा खिलाडियों पर है जो काफी शानदार परदशन कर रहे हैं ऐसे में दिनेसकार्ति की उम्मर भी काफी जादा हो गई है जिसको लेकर टीम मैनेजमेंट कड़ा फैसला ले सकता है न्यूजिलेंड और बांगलादेश के खिलाब सीरीज में टीम इंडिया नए किलेवर में दिखने वाली है उम्रान मलिक, इशान किशन, सुबमन गिल, संजू सेमसन के लावा कई अन्य युवा खिलाडियों को मौका दिया गया है